Good morning students. Welcome to online classes provided by MDN Public School Kalayat. Class 12th History Lecture 6. कल हमने पढ़ा था Mughal kings courts and the chronicles. बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर चला हुआ जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इस लेसन से शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन श्योरली आता है हर बार। जो आज क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये भी। मुगल अभिजात वर्ग के विशिष्ट अभिलक्षण क्या थे? जो मुगल काल का समय था उसमें जो अभिजात वर्ग था बेटा, उसके अभिलक्षण क्या थे? बादशाह के साथ उनके संबंध कैसे बने और किस तरह बने? क्वेश्चन आता है, मुगल मुगल काल के नौकरशाहों यानी अधिकारियों के समूह को अभिजात वर्ग का नाम दिया गया है। सभी विद्यार्थी इसको अंडरलाइन कर लें। मुगल काल के जो नौकरशाही थे यानी अधिकारी थे उनको अभिजात वर्ग का नाम दिया गया है। इस समूह में भिन्न भिन्न क्षेत्रों व धार्मिक समूह के लोग रहते थे। जो क्षेत्र थे इनमें भिन्न भिन्न धार्मिक समूहों के लोग रहते थे। मुगल शासक इस बात का ध्यान रखते थे कि कोई भी दल इतना बड़ा न हो कि वह संगठित होकर एक राज्य के लिए एक चुनौती बन जाए। अगर वो किस बात पर ध्यान रखते थे, कोई भी दल इतना बड़ा ना हो कि राज्य के लिए भी एक चुनौती बन जाए। यह नौकरशाहों का समूह उस गुलदस्ते जैसा था जिसमें अलग अलग रंग तथा अलग अलग किस्म के फूल थे। जो नौकरशाह था का समूह कैसा था बेटा, उस गुलदस्ते की तरह था जिसमें अलग अलग प्रकार के रंग तथा अलग अलग प्रकार के फूल हैं। लेकिन लेकिन वे एक मुट्ठी में बंधकर शोभा प्रदान करने की स्थिति में हो। ये चाहे किसी धर्म या क्षेत्र से हो। इनकी खास बात यह थी कि ये शासक के प्रति वफादार थे। खास बात क्या थी कि ये अपने शासक के प्रति वफादार थे। अकबर के शासनकाल के प्रारंभिक दौर में इस अभिजात वर्ग में तुरानी, मध्य एशिया तथा ईरानी मुख्य थे। 1560 ईस्वी के बाद अभिजात वर्ग में बदलाव आया। कब बदलाव आया बेटा? 1560 ईस्वी के बाद। इसमें दो वर्ग और जुड़े, वे राजपूत भारतीय मुसलमान थे। राजपूत परिवारों में, राजपूत परिवारों से सर्वप्रथम सर्वप्रथम इसका सर्वप्रथम क्या था? जो राजपूत थे सर्वप्रथम आमेर आमेर का अर्थ है अंबर का राजा बारमल बिहारीमल था, जिसने वैवाहिक राजनीतिक संबंधों द्वारा अकबर के अभिजात वर्ग में प्रवेश किया। जहांगीर के काल में अभिजात वर्ग के मौलिक संरचना बनी बहर बनी रही, परंतु अधिक ऊँचे पदों पर ईरानी पहुँचने में सफल रहे। इसका मुख्य कारण क्या था बेटा? नूरजहां थी। वह क्योंकि वह स्वयं ईरान से आई थी। कहाँ से आई थी? ईरान से आई थी। उसके पिता ग्यास बेग, भाई आसफ खां इत्यादि बहुत अधिक ऊँचे पदों पर पहुँचे। उनके साथ संबंधों का फायदा उठाकर अन्याय ईरानी भी आगे बढ़ गए। शाहजहां के काल में अभिजात वर्ग बिल्कुल संतुलित था। उसमें भारतीय व विदेशी दोनों ही सभी शामिल थे। भारतीय भी शामिल थे बेटा और विदेशी भी। औरंगज़ेब के समय भी स्थिति लगभग इस तरह की रही। सामान्यतः यह कहा जाता है कि उसने यह पद केवल सुन्नियों के लिए रखे थे, परंतु आंकड़े यह बताते हैं कि उसके दरबार में राजपूत व मराठे काफ़ी अधिक संख्या में थे। सिंहासन ग्रहण करने के समय तथा मृत्यु तक संख्या में कमी नहीं आई, बल्कि आंकड़े में वृद्धि दर्ज करते रहे। मुगल साम्राज्य सैन्य प्रधान राज्य था, इसलिए अभिजात वर्ग की सेना संबंधित गतिविधियों को बहुत महत्व दिया जाता था। अभिजात वर्ग के सदस्य सैन्य अभियान को नेतृत्व भी करते थे और साथ ही केंद्र प्रांत स्तर पर अधिकारियों के रूप में वो अपना कार्य भी करते थे। वे अपनी टुकड़ी के सैनिक प्रमुख होते थे। उन्हें अपने सैनिकों व घुड़सवारों की भर्ती करना भी होता था। इस सैनिक व घुड़सवारों के लिए हथियार, रसद, प्रशिक्षण देने की ज़िम्मेदारी मनसबदार की होती थी। उसके घोड़ों की पीठ के दोनों ओर मुगलों का शाही निशान बना होता था। उसके मुखिया तथा घोड़े का नंबर भी दर्ज होता था, अर्थात घोड़े के ऊपर भी एक नंबर दिया जाता था जिसको दर्ज होता था। शासक भिन्न भिन्न अवसरों पर नियमित रूप से इन अधिकारियों की सेना का निरीक्षण करता था। समय के साथ समय के साथ साथ बदलाव के चलते हुए शासक व अभिजात वर्ग के बीच रिश्ते मुरीद होते गए। रिश्ते मुरीद व मुर्शिद जैसे बन गए। कुछ के साथ रिश्ते बहुत अधिक अपनेपन के भी थे। मुगल दरबार में नौकरी पाना बेहद कठिन कार्य था। क्या है बेटा? मुगल काल, मुगल दरबार में जो नौकरी पाना था उनके लिए एक बहुत मुश्किल कार्य भी था, क्योंकि दूसरी ओर अभिजात व सामान्य वर्ग के लोग शाही सेवा को शक्ति तथा उच्च असामाजिक सामाजिक प्रतिष्ठा का एक साधन मानते थे। नौकरी में आने वाले व्यक्ति से आवेदन लिया जाता था, फिर मीर बख्शी की जाँच पड़ताल के बाद उसे दरबार में प्रस्तुत होना होता था। मीर बख्शी के साथ साथ दीवान आला दीवान आला को क्या कहते हैं बेटा? वित्त मंत्री, फाइनेंशियल मिनिस्टर तथा सदर उस सदूर जन कल्याण न्याय व अनुदान का मंत्री भी उस व्यक्ति को का कागज़ तैयार करवा कर अपने अपने कार्यालय की मोहर लगाते थे। फिर वे शाही मोहर के लिए मीर बख्शी के द्वारा ले जाए जाते थे। ये तीनों मंत्री दरबार में दाएँ खड़े होते थे। कहाँ खड़े होते थे बेटा? दाएँ साइड खड़े होते थे। बाईं ओर नियुक्ति व पदोन्नति पाने वाले व्यक्ति खड़ा होता था। क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, इसके दाएँ और बाईं ओर कौन कौन खड़ा होता था? देर देख लें। तीनों मंत्री दरबार में दाएँ ओर खड़े होते थे और बाईं ओर नियुक्ति व पदोन्नति वाले खड़े होते थे। शासक उससे कुछ औपचारिक बात करके उसे दरबार के प्रति वफादार रहने की बात भी कहता था तथा संकेत करता था कि वह किस स्थान पर खड़ा हो। इस तरह उस व्यक्ति की नियुक्ति को पदोन्नति मानी जाती थी। शासक द्वारा नौकरशाहों पर नियंत्रण के लिए कुछ नियम बनाए गए। इसके अनुसार शासक सामान्यतः रूप से इनके प्रति कठोर व्यवहार रखता था। नियमित नक्शन में जब नियमित नक्शन की बात आई तो इन्होंने किसी तरह की छूट नहीं दी। थोड़ा सा भी शौक होना होना या अनुशासन की उल्लंघना करने पर पर उन्हें क्या था बेटा? दंड दिया जाता था। इन्हीं की, इनकी कभी भी कहीं भी बदली की जा सकती थी, अर्थात कहीं पर भी उनको चेंज किया जाता था। कोई भी अधिकारी किसी भी कार्य को करने की मनाही नहीं कर सकता था। उसने क्या कहा बेटा? कोई भी अधिकारी था, अगर उसको कोई भी कार्य दे दिया जाए तो उसकी मनाही नहीं कर सकता था। इन सब के अतिरिक्त यह है कि इनका पद पैतृक नहीं था, अर्थात एक जगह नहीं था, उनके पद को भी बदला जाता था। अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को नए सिरे से जीवन की शुरुआत करनी होती थी। किसी भी अभिजात वर्ग के व्यक्ति की मृत्यु के बाद, अगर अभिजात वर्ग में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है बेटा, उसके बाद उसकी सारी की सारी संपत्ति उसकी संतान को नहीं दी जाती थी। बहुत इंपॉर्टेंट बात कही गई है। बल्कि यह स्वयं ही बादशाह या दरबार की संपत्ति बन जाती थी। अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती थी तो उसकी संपत्ति बेटा उसके संतान वह उसको नहीं दी जाती थी, बल्कि वो सारी की सारी संपत्ति किसकी हो जाती थी? उसके बादशाह या राजा के दरबार दरबार की संपत्ति बन जाती थी। आज हमने क्वेश्चन जो पढ़ा है, मुगल अभिजात वर्ग के अवशिष्ट लक्षण क्या है, बादशाह के साथ उनके संबंध किस तरह बने। जैसे कि कल हमने क्वेश्चन पढ़ा था मनसबदारी प्रथा और दो शॉर्ट क्वेश्चन पढ़े थे हमने।
मनसबदारी प्रथा और सुलह कुल की नीति के बारे में आप क्या जानते हैं? सही विद्यार्थियों ने अच्छे से उसको रीड भी कर लिया होगा आज की वीडियो में। सुलह कुल का मतलब तो आपको मैंने बताया था कि एब्सोल्युटली पीस, शांति की एक व्यवस्था बनाए रखना। अगर कोई भी झगड़ा होता है तो उसके लिए हम क्या करते हैं बेटा, एक पंचायत बनाते हैं कि उसमें सबसे पहले क्या होगा, पीस भी हम शांति से किसी भी फैसले को सुलझाना चाहते हैं। उसका अर्थ बताया गया था जिसने अकबर ने इसको अपनाया था। फिर उसके बाद आया था इसकी नीति का अर्थ, और उसके बाद पढ़ा था हमने नीति को व्यवहार में लाना। तो आगे क्वेश्चन पढ़ा था बेटा हमने मनसबदारी प्रथा के बारे में हम क्या जानते हैं, जैसे कि जात शब्द की व्यक्ति के स्टेटस कहलाता था। कल आपने सभी पढ़ा था। Thank you, have a good day, stay home, stay safe.